दिल्ली में आज दिकजों के नामांकन दाखिल करने का दिन किरणवेदी केज़ीवाल और जे माखन समेथ कई दिकज भरेंगे परचा बीजेपी के सीएम उमीद्वार किरणबेधी कृष्णा नकर से भरेंगी परचा नामांकन बनने से पहले रोड़ जो करेंगी किरणबेधी आज अर्वन केश्वाल भी नई दिल्ली स्ट्रीट से भरेंगे परचा कल रोड़ शो में फसने का हवाला देखर टाल दिया था नामांकन कॉंग्रिस मेता अजे मांकन दिल्ली के सदर बजार से भरेंगे परचा नामांकन से पहले अजे मांकन का रोड़ शो दिल्ली में आज नामंकन का आखरी दिन जगदीश मुखी और विजंद्र गुपता समेट बीजेपी के कई दिगज आज भरेंगे पर्चा कॉंगर सेदा किरणवालिया नई दिल्ली से भरेंगी पर्चा राश्वधी प्रणम मुखर जी की बेटी शमिष्टा मुखर जी ग्रिटा कैलाश से दाखिल करेंगी नामंकने प्रणम अगर सीट से चुनाफ लड़ रहे आम आद्मी पार्टी के उमीदवार एसके बग्गा ने कहा अगर केज जीवाल लड़ना चाहें तो वो मैदान से हट सकते हैं मंगलवार को केज जीवाल ने रोड़ शो के जरिये किया अपनी ताकत का प्रदर्शन तैशुदा कारिकरम के बाद भी नहीं भरा नामंकन आम आद्मी पार्टी की सफाई भीड के चलते नामंकन के लिए नहीं पहुँच सके केज जीवाल जामनगर हाउस जाकर केज जीवाल को फरना तापक्चा केज जीवाल ने चनावायों को दिखाया ठेंगा नोटिस के बाद भी दिया रिश्वत लेकर वोट देने का बयान फिश्रन अगर की सबाव में फिर कहा दूसरी पार्टियों से पैसा लेकर आपको वोट दे अरुन केज जीवाल ने केज जीवाल को दी बहस की चनावती कहा सबी टीवी चैनलों पर हो बहस का प्रसारण केज जीवाल के साथ दिदान समय में बहस के लिए तैयार मैं बहस में नहीं काम करने में यकीन रखती हूँ बीजेपी प्रवक्ता शंभित पात्रा ने कहा धरना ड्रामा तक सीमित है आम आदनी पार्टी किरण बेदी को बताया आईरन लेडी के जीवाल को कहा आई रन मैन दिबती धर्म गुरू दलाई लामा ने की किरण बेदी की तारीफ जेल में योग और ध्यान कारेक्रम शुरू कराने के लिए की सरहना समाचार एजिंसी पीटे आई की मताबिक कोल ब्लॉक आवंटन मामले में सीवेय ने तीन मिन पहले पूर्प्रदान मंत्री मनमौन सिंग से उनके ख़र जाकर की पूस्ताच कॉंग्रेस नेता विशेग बनु सिंग भी ने कहा कानूनी प्रक्रिया का पानन किया गया बीजेपी का बयान कोट की फटकार सजागी सीवेय ने विशेश अदानत ने मामले की सुनवाई के दौरान कहा था मनमौन सिंग से भी होनी चाहिए पूस्ताच सीवेय को सताई जिनवर्णी को दाखिल करना है स्टेटिस रपॉर्ट मनमौन सिंग के वचाद में उत्रे यूपी सरकार के मंतरी आजम खान कहा मनमौन सिंग एक कमजोर पधान मंतरी जरूर फे लेकिन उनने कोई बेमान नहीं कह सकता मनमौन सिंग जी की छवी पूरे मुलक में एक कमजोर वजिर आजम की यकिनना है लेकिन कोई बेमानी का चार्ज उन पर नहीं है और कोई हिंदुस्तानी उन्हें बेमान नहीं कहता चाहें वो विपक्ष का ही व्यक्ति क्यों नहीं हो एक कारकर में फैसाबाद पोजेक केंद्री परवन मंत्री जिन गड़करी का विवादत बयान केंद सरकार को राम भक्तो और जैश्री राम का नारा देने वाली सरकार बताया आयोग ज्यासे चित्रकुट तक ये राम भक्तों की सरकार है जैश्री राम का धारा देने वालों की सरकार है आच्छाम दिल्ली में राजनेतिक मामलू की कैबिनेट कमिटी की बैठक आगामी संसित सत्र की तारीखों को लेकर होगा फैस्दा प्रधान मंत्री जंदन योजना का नाम गिन्स बुक अवर्ल रिकॉर्ड में शामिल गिन्स बुक के अधिकारियों ने ये अधिकारिक घोशना योजना के पहले हफते में ही एक करोड़ अस्सी लाग खाते खुले प्रधान मंत्री कल बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, योजना का करिंगा उप्चारिक शुभारम हर्याणा के पानिपद जिले में योजना की शुरुआई बीजेपी अधिक्ष हमिच्छा ने मम्ता के गढ़ में जाकर दीबी के खलाब भरी हुंकार वर्दवान की रैली में कहा वोट के लिए बंगलादेशी खुसपैटियों को दी जा रही है शुरुआई पूरकेंद्री मंत्री और टीमसी नेता दिनेश्टरवेदी बीजेपी में हो सकते हैं शामिल मंता सरकार के चार मंत्रियों के भी बीजेपी में शामिल होने की खौबर शार्दा चिटफंड मामले में मंगलवार को भी सीबियाई के सामने पेश नहीं हुए टीमसी नेता मुकल रॉय कल पेश होने की ती आखरी तारीक दिल्ली में इंडिया गेट के लौन आम जन्ता के लिए बंद सेना ने समारा मोर्चा इलाके की खेराबंदी की अमेरे की राश्पती बड़ाक उबामा के दौरे को लेकर बढ़ाई गई सुरक्षा 26 जनवरी को होने वाले समारों में उबामा होंगे मुख्या ती मुंबई के वनखेडे में फड़नविस के शपत ग्रण समारों पर अठनवे लाक तेतीस हजार का खर्च एक आटी आई के जरी हुआ खुलासा आर्थिक संकर्ट से जूजवई स्पाइस जेट एरलाइन्स को एक और छटका मुंबई इंटरनाशनल एरपोर्ट लिमिटेड ने बकाया चुकाने के लिए फरवरी के पहले हफ़ते तक दी डेट लाइन्स बीती राथ दिल्ली के उस्मान पुर में एक बिल्डिंग गिरने से अफरात अफरी पांच लोगों को बचाया गया कुछ लोगों के मल्वे में तबे होने के आशनका किराइदार के मताबिक जरजर हो चुकी थी तीन मंजिला इमारत शिकायत के बाद भी मकान मालिक ने मरम्मत पर नहीं दिया जान बंबई से सटे थाने के उपनगर आसन गाउस स्टेशन के पास दर्दनाख हादसा ट्रेन से कटकर चार महिलाओं की मौत पट्री पार करते समय हुआ हादसा दिल्ली में आजारपुर मंडी के सामने एक शक्स की सरयाम गोली मार कर हत्या अग्यार विद्माशों ने मारी कोली योवक्त ने मौके पर ही दम तोड़ा सवालों के घेरे में सुरक्षा वेवस्ता विजरात के भरूच में एक केमिकल फैक्टरी में धमाका एक मजदूर की मौत तीन बुरी तरीके से खायल केमिकल से भरे ड्रम को वजन करने के दौरान हुआ ब्लास्ट पंजाब के समनतारन बीजेपी और अकाली दलकार करता हूँ के बीच हिंसक जड़ाप कई लोगों के सख्मी होने की खबर और इसी के साथ बीजेपी और अकाली में तकरार की एक और घटना सामगा है गया के नवाडी में नकसनियों का उत्पात सड़क में रमाड में लगे दो ठ्रकों को आग के हवाले किया ठेकेदारों से वसूली का मामला धहशत में हैं वहाँ के ठेकेदार मोबाल के सरकारी अस्पताल में देखी लापरवाही पसफ के लिए पहुची अस्पताल महेला को भरती करने में देरी महेला ने अस्पताल के बाहर دिया बच्चे को जन्म अब शिकंजे में हैं अस्पताल के करमचारी और डॉक्टर ट्वाइस सीरीज में टीम इंडिया का लगातार हार का सिलसला जारी ब्रिस्बिन में एक तरफा मुकाबले में इंलें नौ विकेट्स से दी करा दी शिकस भारत की पूरी टीम जामिस ओवर से पहले ही एक सो त्रेबन नमना कर धेर इंग्लिंड ने 27 ओवर में एक विकेट खो कर आसानी से हासल किया लाक्षि मुंबई में हमिताब की नई फिल्म शमिताब का म्यूजिक लॉंच एक साथ दिखे तीन दिगज बिग बी कमल हसन और रजनी कान मुजिक लॉंच पर दिखा पूरा बच्चन परवार फिल्म के निमातावी शेक किस साथ एश्वरे और जया बच्चन भी समारा हूं माचूँ शमिताब में बिलकुल अलग अदाज में परदे पर देखेंगे बिग भी मुजिक लॉंच पर अविताब ने फिल्म में गाया पिडली सॉंग यवन में राश्वद्य के न्awास पर हमला राश्वद्य पूरी तरह स्रक्षिट शिया हूथी विद्रोहियों ने की गॉली बारी राश्वद्य के पिसे रखिछितों होने के ق कि इन्या और तंचानिया में में अमेरीगी दुतावास पर अतक के एलपो और होम्स में सेना और विद्रोयों के बीच जम कर बंबारी अमेरिका के ब्रुक्लिंड में पैदा हुए वैसाम अलहनाफी को 15 साल कारवास की सजा अल्काइदा को मदद ठेराने का तोच्छी रूसी राश्पती जला अमीर पूतिन का बयान दुनिया के दूसे देशों की चनोतियों का सामना करने के लिए सेना को मजबूत बनाना होगा